नमस्ता फेंट्स वेलकाउं टो मैं यूट्यूब चैनल वेंट्स वीडियो में आपको शो कर रहा है कि नेबलाइजर यह काफी अच्छा ब्रैंड है इन्फ का मार्केट से इजी लिए किसी भी कैमी शॉप में मिल जाता है छोटे बच्चों के लिए काफी हलफुल रहता है हमें उनको स्टीम देने में दिक्कत होती है तो नेबलाइजर से हम उसको कोई भी द्वाई रैस्पिरेटरी ट्रैक के लिए नियल करने के लिए हल्प कर सकते हैं बाकि इसको सभी एजिस के लिए यूज कर सकते हैं इसमें डियूरबल पिस्टन है और यह काफी फास्ट और एफिशेंट रैस्पिरेटरी थेरपी देने के लिए बनाया गया है यह इस आइडेल है सभी एजिस के लिए और इसका डिजाइन वगरा भी देख लेते हैं इसमें यूज करने के लिए इसके साथ एक सीडी भी यह लोग दे रहे हैं एक पाईब है और यह इसकी मेन ऊनिट है सप्लाई देने के लिए इसकी वायर इसके यहां पर एक कमपाट्मेंट है जिसमें यह वायर इसकी फिट हो जाते है इसमें अरावट 8-5-3 मेटर की वायर है वेस पे लगाने के लिए अलग लग साथ इसके लिए बच्चो और बढ़ों के लिए यह ने यह components दी हैं और filters भी दी हैं कुछ पर ही जो यहाँ पर fit हो जाते हैं इस तरीके से हम लोगों को पाइप लगाना है वह इस जगह पर fit हो जाएगा दोक्टर जो भी patient के लिए medicine recommend करता हूँ इस तरह से हमको मिल जाती है market से वह हम इसमें fill कर लेते हैं और देखिए इस तरीके से इसके उपर fit हो जाएगा और आप इसे as a mask पहन लेंगे face पे और इसको on off करने के लिए आएक switch है आप देखेंगे कि यह नेवलाइजर काफी बढ़िया काम करेगा और वह medicine सीधा आपके respiratory track पर बहुत जल्दी वर्क करेगी और viral fever या फिर खांसी वगएरा में यह काफी helpful रहता है इसको यूज करकर देखते हैं यह नेवलाइजर कही सारे डिजीज में यूज किया जा सकता है जैसे कि ब्रॉंकियलस्थमा रेस्पिरेटरी इंफेक्शन्स पल्मोरी इंफेक्शन्स एयरवे डिजीजिस अब मैंने इसमें मैडिसिन को फिल कर दिया है और यह मास्क इस पे फिट हो जाएगा और यह लॉक हो जाएगा मैं इसको सप्लाई दोंगा सप्लाई देने पर इसमें जो टॉप पे बटन है उसको माहन करेंगे सो इसमें जो मैडिसन के फ्यूम से वो जनरेट होने शुरू हो जाएंगे जो भी पेशेंट है उसको आप ये मास्क दना देंगे तो ये सीधे असर करती है मैडिसन और काफी एफेक्टिव होती है आइप यू लाइक दे वीडियो प्लीज शेर इट हैव नाइस देग